कहा जा रहा है कि विराट कोली को भी T20 में अब replace किया जाएगा विराट कोली की replacement ढूंड जाएगी लेकिन सवाल ये है विराट कोली की replacement ढूंडन की बात ही क्यों हो रही है वो तो इस बार भी man of the tournament बनेगा इसमें कोई शक्की बात नहीं इक लोते इस प्लेइंग 11 के ऐसे खिलाड़ी जो कंसिस्टेंट है इसका ही ने रन तो बनाए लेकिन वो कंसिस्टेंट नहीं रहे बड़े मैचों में रन नहीं बना पाए विराट कोली का सब को पता है वो इसी तरह से खेलते हैं T20 में 35-40 गेंदों में उनका अर्द्शतक आता है और उसके बाद जो वो 10-15 गेंदे खेलते हैं उनमें 30-35 रन बना देते हैं जिसकी वज़े से उनकी जब पारी समापत होती है तो 50-52 गेंदों में 80-85 रन होते हैं और काफी ग्लोरियस वो पारी लगती है लेकिन से में फाइनल में उन्होंने उतनी गेंदे नहीं खेली इसलिए 40 गेंदों में 50 रन पे वो रह गए लेकिन लोग कह रहे हैं सोचल मीडिया पे लोग कह रहे हैं कि विराट कोली को कुछ प्रूफ करने कि अब जरूरत नहीं रह गई है T20 में इसलिए उना इस फार्मेट को छोड़ देना चाहिए यंगस्टर्स के लिए वो भी 2 साल बाद 36 साल के हो जाएंगे और ऐसे में यंगस्टर्स को ही ये फार्मेट खेलना चाहिए लेकिन ये लोजिक तो मेरी समझ के परे है ऐसा तो सचिन तेंदुलकर से भी कहा जाने लगा था 2008-2009 के बाद जब राहुद रविट सोरव गाहूली वंडे साइटप से बाहर हो गए थे कि सचिन को भी फारमेट छोड़ देना चाहिए सचिन को किसी को प्रूफ करने की जलूरत नहीं है और जब वो फोम में थे तो वो क्यों उस वरमेट से दूर होते और यही बात विराट कोली पे भी लगो होनी चाहिए विराट कोली गोट है टी-20 क्रिकेट के उनसे बहतर बले बाज अगर इंटरनेशनल टी-20 की बात करें नहीं आया इस तरह से खेलने वाला और अगर वो अपना करी अर बिना टी-20 वाल्ड कप के खतम कर देंगे टी-20 का तो दुख होगा एस अ क्रिकेट फैन सबको और हर को ही चाहता है कि जब हारदिक वांट्या कपतान हो 2024 टी-20 वाल्ड कप में वेस्ट इंडीज में होने वाले उसमें विराट कोली अज़ प्लेयर नमबर तीन पर ही खेल रहे हो बस ओपनिक पार्टनर्शिप में कोई प्रत्विशो जैसा हो जो धुआधार आकर रन बनाए तो चलिए दोस्तों मैं राहूल धाया फिलाल इस वीडियो के लिए इतना ही आगे भी इसी तरह की वीडियो के लिए बने रहे है मेरे साथ जैमाता दी